वेलकम बेक एवरिवन आप सबी कैसे हैं दिस वीडियो इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यो किरप्या इसे लाश्ट तक देखें वीडियो को लाइक करें और अपने मित्रों को भी सेर करें आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करूँगा कि टाइम टेविल बनाना कैसे स्ट्रेस काज करता है सबसे पहली समझने वाली बात यह है कि आप टाइम टेविल कब बनाते हैं आप टाइम टेविल जब ही बनाते हैं जब आप स्टडी में रेगुलर नहीं होते हैं ऐसा ही तो होता है सोचिए अगर आप अपनी स्टडी में पहले से रेगुलर होते तो आपको time table बनाने की need ही क्यों होती, नहीं बनाते ना, सोचिए जो बंदा पहले से अपनी study में regular है तो भला वो time table क्यों set up करेगा वो कभी time table को set up नहीं करेगा, simply वह अपना काम करता रहेगा जब आप time table set up करते हैं, it means that you are fixing yourself in time boundaries time table बनाकर आप अपने आपको समय की सीमाओं में बांदते हैं, कि मुझे इतने बज़े ये करना है, मुझे इतने बज़े ये करना है, ऐसा ही तो होता है ना, आप सोचते हैं कि इतने से इतने बज़े तक मैं ये पढ़ूँगा इतने से इतने बज़े तक मैं यह पढ़ोगा यही करते हैं लोग टाइम टेविल बनाके जरह आप सोचिए क्या और दूसरी चीजों में आप पहले से fix up हैं? क्या और दूसरी चीजों में आपने पहले से अपने आपको fix किया है? सायद नहीं किया है आप फिरी ही नहीं है कि आप अपने आपको time boundaries में बांध सकें क्योंकि आज की इस दुनिया में आपके सामने हजारों चीजे हैं जो आपको distract करती हैं आपके मन को बढ़काती हैं simple example your mobile phone कभी भी किसी का call आ सकता है कभी भी कोई whatsapp message कोई facebook message pop out होगा और आप अपना phone उठा के उसको check करेंगे and आपको पता भी नहीं चलेगा और आपका time निकल जाता है so just think that if you are not already fix up in your other works अगर आप पहले से अपने दूसरे कारियों में fix up नहीं है उनकी लिए time boundaries नहीं है तो आप study के लिए अपने आपको time boundaries में कैसे set up कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं ना इस बात को थोड़ा सा सोचिए mostly लोग time table बनाते हैं only for study but they don't make time table for other things like वो कब सुबह जागेंगे कब घूमने जाएंगे कब किसे call करना है there are no time limits for anything so try to understand अगर आप पहले से अपने चीजों में set up नहीं है अगर आपने पहले से अपने आपको अपने चीजों में fix up नहीं किया है तो आप time table को study के लिए follow करी नहीं सकते हैं क्योंकि जो other activities हैं वो आपके बनाएगाई time को consume कर जाएंगी और आप सोचेंगे oh sit मैं आज इस time पे इस चीजों को नहीं पढ़ पाया आप ऐसा ही तो सोचते हैं और जब ऐसा सोचते हैं at that time you feel psychological pain आपको लगता है मैं क्या करूँ दो दिन हो गया है मैं उस time पे study नहीं कर पाया उसका phone आ गया था उसका message आ गया था मुझे किशी ने बुला दिया lot of things you face so please keep in mind अगर आप पहले से अपनी चीजों में उलजे रहेंगे अगर आप पहले से अपनी चीजों में certain criteria decide नहीं करेंगे at that time you will feel always psychological pain हर हमेशा आपको stress होगा मैं ऐसा नहीं कर पाया अब मैं क्या करूँ और इस तरह से आपका time table हफते भर भी नहीं चलता है and you think what should do I now ऐसा ही होता है so if you want to be regular in your life so be regular for all things सबी चीजों के लिए regular होना है तब ही आप ऐसा कर सकते हैं only time table for study not possible क्योंकि वो सारी other activities जो आप life में करते हैं जिनके प्रती आप fix up नहीं है कि कब क्या करना है वो सारी चीजें आपके study वाले time को cover कर लेंगी और आप study नहीं कर पाएंगे so be clear कब क्या करना है कि balance of your activities कब किससे मिलना है कब किससे बात करनी है कब मुझे phone चलाना है lot of things इन सबी चीजों के बारे में आपको सोचना होगा नहीं सोचेंगे तो continuously आपके साथ बस यहीं होगा कि मैं क्या करूँ मेरा time table तो मैंने set किया था उसके according में study नहीं कर पाया ऐसी ही बहुत सारी चीजें आपके साथ होती रहेंगी time pass होता रहेगा और आप stress feel करते रहेंगे and this stress after some time will change in your depression और आप सोचेंगे मेरे साथ क्या हुआ है आप खोद ही नहीं समझ पाएंगे so be clear keep balance in your daily activities and be happy so thanks for hearing this full video मैं आपसे मिलता हूँ next video में और भी कुछ नए चीजे लेकर नए टॉपक स्लिकर that will help in your exam